नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Divya astro में और मैं हूं आप सभी के बीच दिव्या। आज अपने इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए फिर से स्वप्न शास्त्र से जुड़ा एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। सपने से जुड़े किसी भी अर्थ के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो आप एक बार जाकर के मेरे इस चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है सपनों का अर्थ, उसे ज़रूर वॉच कीजिएगा। हो सकता है कि आपको भी ऐसा कोई सपना आया हो जिसका अर्थ, जिसका क्या संकेत है, वो मैंने अपने इस चैनल पर अपलोड किया हो, तो उस जानकारी से आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो एक बार जाकर के चैनल की प्लेलिस्ट ज़रूर वॉच कीजिएगा। तो आइए हम फिर से आज एक नया वीडियो जो कि स्वप्न शास्त्र से जुड़ा है उसके बारे में बात करते हैं। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि सपने में बिल्ली देखना, जी हाँ, सपने में बिल्ली देखना कैसा माना जाता है। क्या सपने में बिल्ली देखना शुभ होता है या अशुभ? देखिए, हम सपने में जो भी देखते हैं उसका कुछ ना कुछ अर्थ ज़रूर होता है। जी हाँ, वह भविष्य में कोई ना कोई संकेत लेकर आते हैं और वह संकेत जानकर हम हमारे भविष्य में सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि यदि आपने सपने में बिल्ली देख ली है तो यह सपना कैसा है। रात को सोते समय अगर आपको सपने में बिल्ली दिखाई दे रही है तो इसका आपके जीवन पर अलग-अलग तरह का प्रभाव पड़ता है। वह कैसे कि आपने सपने में बिल्ली को आखिर कैसा देखा है? क्या आपने सपने में सिर्फ बिल्ली देखी है, बिल्ली को बच्चों के साथ देखा है, या सिर्फ बिल्ली के बच्चे देखे हैं, या बिल्ली को आपने लड़ते देखा है, बिल्ली को आपने खुद के ऊपर हमला करते हुए देखा है, या आपने बिल्ली को बचाते हुए देखा है, बिल्ली को काटते हुए देखा है, बिल्ली को मारते हुए देखा है, मतलब किस तरह का आपने सपना देखा है। इन सब के अलग-अलग अर्थ होते हैं। तो इन सभी अलग-अलग अर्थों के साथ ही आज मैं आपके बीच आई हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यदि आपने सपने में बिल्ली को देखा है तो यह कैसा सपना होता है। देखिए, सपने में बिल्ली को देखना एक शुभ संकेत माना जाता है। बिल्ली माँ लक्ष्मी का स्वरूप मानी जाती है। यदि आप सपने में बिल्ली देखते हैं तो यह आपके जीवन में एक अच्छा संकेत है। लेकिन वह बिल्ली आपने कैसी देखी है? सफ़ेद रंग की देखी है या काले रंग की बिल्ली देखी है? यदि आपने सपने में सफ़ेद रंग की बिल्ली देखी है तो यह एक बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। जी हाँ, सफ़ेद रंग की बिल्ली देखना साक्षात आपके लिए, यूँ देखिए, माँ लक्ष्मी का आप पर आशीर्वाद है।
ऐसा सपना आपके जीवन में रुके हुए धन को मिलने का संकेत माना जाता है। आपका कहीं भी पैसा रुका हुआ है या आपने कहीं पैसा इन्वेस्ट किया है लेकिन आपको अच्छा रिटर्न नहीं मिल रहा है तो वहाँ से भी आपको पैसा मिलना शुरू हो जाएगा। आने वाले समय में आपको अचानक से कहीं से धन की प्राप्ति हो सकती है। इसलिए सपने में यदि आपने सफ़ेद रंग की बिल्ली देखी है तो यह बहुत ही अच्छा संकेत होता है। परंतु यदि आपने सपने में kali billi देखी है तो यह आपके लिए एक अच्छा सपना नहीं माना जाता है। सपने में kali billi देखना एक बड़ी समस्या का संकेत होता है। यह समस्या आपकी नौकरी और पेशे से जुड़ी भी हो सकती है, आपके आर्थिक जीवन से जुड़ी हो सकती है और आपके पारिवारिक जीवन से जुड़ी भी हो सकती है। सपने में kali billi देखना अच्छा संकेत नहीं होता है। यह आपके जीवन में आपको एक विरोध, जो कि आपको बहुत ही जल्द इस विरोध का आपको सामना करना पड़ेगा, उसका संकेत होता है। जी हाँ, यह विरोध आपको आपके परिवारजनों से मिल सकता है, आपके प्रियजनों से भी मिल सकता है। तो सपने में kali billi देखना भी एक अच्छा संकेत नहीं होता है। अब मैं बात करती हूँ कि यदि आपने सपने में बिल्ली को उसके बच्चों के साथ देखा है तो इसका क्या अर्थ होता है। सपने में बिल्ली को उसके बच्चों के साथ देखना एक बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। यह सपना भी आपकी आर्थिक उन्नति की ओर इशारा करता है। इस सपने का अर्थ भी यह है कि यदि आप कहीं निवेश करना चाहते हैं तो वह आपके लिए फ़ायदेमंद होगा और यदि आप पैसों से जुड़ा कोई भी अभी तक अगर आपको नुकसान हुआ है तो उसकी भी जल्द ही आपको भरपाई हो जाएगी। तो सपने में बिल्ली को उसके बच्चों के साथ देखना भी एक अच्छा सपना होता है। यदि सपने में आपने सिर्फ बिल्ली के बच्चे ही देखे हैं तो यह सपना कैसा है? तो सपने में बिल्ली के बच्चों को देखना भी एक अच्छा सपना ही माना जाता है। यह आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन की ओर इशारा करते हैं। यदि आप किसी मानसिक तनाव में हैं या आप बेवजह की परेशानियों में उलझे हैं तो वह परेशानी व तनाव आपका जल्द ही समाप्त हो जाएगा यदि आपने सपने में बिल्ली के बच्चों को देखा है तो। अब मैं बात करती हूँ कि यदि आपने सपने में बिल्ली को आपस में लड़ते देखा है, जी हाँ, यदि आपने सपने में बिल्लियों को आपस में लड़ते हुए देखा है तो यह सपना कैसा होता है? यह सपना बिल्कुल भी अच्छा संकेत नहीं माना जाता है। सपने में बिल्लियों को आपस में लड़ते देखना अर्थात आपके जीवन में अनचाही परेशानी का संकेत है। मतलब जैसे कि कहा जाता है ना कि आपको अंदाज़ा ही नहीं हो कि मेरे ऊपर ऐसी कोई दिक्कत आ सकती है, कोई परेशानी आ सकती है, मतलब आप बेवजह जाकर के किसी परेशानी में घुसेंगे, बेवजह की जाकर के आप कहीं पर मुसीबत मोल लेंगे यदि आपने सपने में बिल्लियों को आपस में लड़ते हुए देखा है तो।
अब मैं बात करती हूँ कि यदि आपने सपने में बिल्ली को बचाते हुए देखा है, जी हाँ, यदि आपने देखा है कि आप सपने में किसी बिल्ली को बचा रहे हैं तो इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है कि आपके आने वाले वक्त में आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, आपका बुरा वक्त समाप्त होने वाला है, आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है। आपको थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, लेकिन आपको जल्दी सफलता मिल जाएगी। सपने में बिल्ली को बचाते हुए देखना एक अच्छा संकेत माना जाता है। अब यदि आप सपने में देखते हैं कि बिल्ली आपके ऊपर हमला कर रही है तो इसका क्या अर्थ है? यदि आपने सपने में देख लिया कि बिल्ली आपके ऊपर हमला कर रही है तो यह आपके भविष्य के लिए बहुत बड़ी चिंता का कारण बन सकता है। सपने में यदि कोई बिल्ली आपके ऊपर हमला कर रही है तो यह आपके जीवन में आपको अपनों से ही अपमानित होने का संकेत है। जी हाँ, आपके अपने, आपके कलीग्स, आपके रिश्तेदार आपको अपमानित करेंगे, आपको नुकसान पहुंचाएंगे। तो सपने में यदि आप बिल्लियों को आपके ऊपर हमला हुआ करते हुए देख रहे हैं तो यह एक अशुभ संकेत होता है। यह आपके जीवन में निराशा का भी संकेत होता है। आपके जीवन में निराशा आपके चारों तरफ से आने वाली है। अब मैं बात करती हूँ कि यदि आप देख रहे हैं कि बिल्ली सपने में आपको काटने की कोशिश कर रही है, पहले तो मैंने आपको बोला बिल्ली आपके ऊपर हमले की कोशिश कर रही है और आपके ऊपर हमला कर रही है। अब मैं बता रही हूँ कि यदि सपने में आपको बिल्ली काटने की कोशिश कर रही है लेकिन काट नहीं पाई है तो इसका अर्थ है कि कोई आपका परिजन, आपका मित्र, आपका परिवारजन आपके खिलाफ है और वह आपके बनते हुए काम को भी बिगाड़ने की फिराक में है, लेकिन वह अपने इस मकसद में कामयाब नहीं होगा, पर आपको सचेत होना आवश्यक है। तो इस संकेत से आप यदि संभल जाए तो बेहतर है। अब मैं आपको बताती हूँ कि यदि आप सपने में देखते हैं कि आपने बिल्ली को मारा है, आप खुद बिल्ली को मारते हुए अपने आप को देख रहे हैं, तो इसका क्या अर्थ है? यह सपना भी एक अच्छा सपना नहीं होता, एक अशुभ संकेत है। ऐसा सपना आने पर आपको सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि आपका, आपकी किसी नज़दीकी के साथ में झगड़ा हो सकता है, विवाद हो सकता है, आप बेवजह की परेशानियों में पड़ सकते हैं। उस झगड़े विवाद से आपको बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। तो सपने में यदि आप बिल्ली को मारते हुए देख रहे हैं तो यह भी एक अच्छा संकेत नहीं माना जाता है। तो यह थे कुल मिला के सपने में बिल्लियों के अलग-अलग तरह की अवस्थाओं में बिल्लियों को देखना। जैसा कि मैंने आपको बताया, बिल्ली देखना, सफ़ेद देखी है, काली देखी है, बिल्ली को लड़ते देखा है, बिल्ली को अपने ऊपर हमला करते देखा है, बिल्ली को काटते देखा है, बिल्ली को मारते देखा है, बिल्ली को बचाते देखा है। इस तरह के अलग-अलग संकेत के अर्थ मैंने आपको बताए हैं। तो इनसे आप संकेतों के आधार पर आप जान सकते हैं कि यह सपना किस ओर इशारा कर रहा है। यदि।